हेलो क्रांट्स मेरा नाम प्रदीप कुमार है और आज फिर मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज में इस वीडियो में बात करूंगा है हेमाटोलोजी एंड क्लिनिकल पैतोलोजी लेव में हम कौन-कौन से टेस्ट परफूम करते हैं उसके बारे हम सारी जनक लाइकन दवाएं जैसे मेरी आने वाली हर वीडियो को नूटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों में और कमेंट करके जरूर बताएं और अगर है उसमें जो सेल्स होते हैं टील सी डील सी एंड हीमोगलोविन यह कंप्लील ब्लड काउंट सी वीसी में काउंट होता है उसके बाद है हीमोगलोविन हवी उसके बाद है टोटल लीकोसाइट काउंट टील सी उसके बाद है डिफरेंशियल लीकोसाइट काउंट डील सी उस उसके बाद है mean corpuscular volume mcv, उसके बाद है mean corpuscular hemoglobin mch, मीन corpuscular hemoglobin concentration mchc, उसके बाद है blood smear with geweint, जो हम ब्लड़ स्मेयर बनाते हैं उसके बाद microscopy से study करते हैं उसके जो comment होती है वह है blood smear with comment, उसके बाद है erythrosyde sedimentation rate ESR, उसके बाद है cell, red cell distribution width RDW, उसके बाद है prothomin time PT, उसके बाद है activated partial thromoplastin time APTT, उसके बाद है PS4 microfilaria, उसके बाद है glucose 6-phosphate dehydrogenase G6PD, उसके बाद है sickle cell test, और उसके बाद है absolute e-snophil test, उसके बाद है blood group test, उसके बाद है bleeding time BT, clotting time CT, उसके बाद है lepus erythrocyde cell, ली cell, one marrow slide study, तो यह थे हमारे hemotorology lab test, उसके बाद हम बात करते हैं, अब clinical pathology lab test के बादे में, तो सबसे पहला test है ascetic fluid rotine and microscopy, इसमें सारे rotine and microscopy है, उसके बाद है pericardial fluid rotine and microscopy, उसके बाद है peritonial fluid rotine and microscopy, उसके बाद है care prosprinal fluid CSF rotine and microscopy, उसके बाद है plural fluid rotine and microscopy, उसके बाद है synovial fluid rotine and microscopy, उसके बाद है semen analyzator rotine and microscopy, उसके बाद है urine analyzator rotine and microscopy, उसके बाद है urine for bench zone protein qualitative test, तो यह थे हमारे clinical pathology test, तो यह मैंने आपको हेमाटोलोजी एंड क्लिनिकल पेथोलोजी लेफ टेस्ट की पूरी दिखाई है एक बार आपको मैं फिर दिखा जेता हूं ताकि आप स्क्रीन सोटी भी ले सकते हैं तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी आपको प्लीज वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में और कमेंट करके ज़रूर बताएं थैंक्यू